Hindi film industry में Danny को सबसे खूंखार विलन के तौर पर जाना जाता है। Danny Denzongpa ने अपने शानदार फिल्मी करियर में एक से बढ़कर एक खलनायक के रोल निभाए हैं। उनके किए किरदारों में कात्या कांचा चीना और चतुर सिंह के रोल बहुत मशहूर हैं। इसके साथ एक बार इस मशहूर अभिनेता ने Bollywood के दिग्गज कलाकार माने जाने वाले salman khan को भी फटकारने से परहेज नहीं किया था। आइए दोस्तों जानते हैं पूरा किस्सा क्या है। ये बात तब की है जब salman khan और Danny सावन कुमार की फिल्म सनम बेवफा में एक साथ काम कर रहे थे। इस फिल्म में Danny ने salman khan के पिता की भूमिका निभाई थी। फिल्म की शूटिंग के वक्त अक्सर salman khan काफी लेट आया करते थे। इसी बात को लेकर एक दिन salman khan से पहले तो फिल्म निर्देशक सावन कुमार नाराज हुए। सावन कुमार के बाद Danny ने भी salman khan से कड़े लहजे में बात की। हालांकि इस बीच Danny और salman khan की काफी बहस हुई। उन दिनों salman khan का Bollywood में वो रुतबा नहीं था जो आज है। हालांकि उन दिनों सिने जगत में Danny की बेहतरीन धाक थी। salman khan और Danny की इस बहस का असर ये हुआ कि दोनों सितारों ने पूरे 23 सालों तक एक दूसरे के साथ काम नहीं किया। Danny हर उस फिल्म में काम करने से इनकार कर देते थे जिस फिल्म की लीड भूमिका में salman khan होते थे। वक्त के साथ दोनों के रिश्ते सही हो गए और पूरे 23 सालों के बाद इन दोनों सितारों ने फिल्म जय हो में एक साथ काम किया। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से Danny ने salman khan से नाराज होकर 23 सालों तक उनके साथ दोबारा काम नहीं किया था। वजह आपके सामने है, आपने अभी अभी जाना। आप क्या कहना चाहेंगे इस पूरी खबर पर? अपनी राय हमें कमेंट में लिखकर अवश्य बताएं। मिलता हूं आपसे एक नए वीडियो में नई खबर के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।